lineized का क्या आर्थ होता है या आज किस वीडियो में सेख लेते हैं lineized का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है एक तो जिसे lineized किया गया हो या जो lineized किया गया हो उसे adjective के रोप में हम lineized कह सकते हैं इसके इलावा lineized जो है वो lineized का past tense और past participle होता है यानिके linized की ही second और third form होती है linized और linized का आर्थ होता है चापलूसी करना, खुशामद करना या बहुत महत्व देना तो जिसे बहुत महत्व दिया गया हो या जिसकी खुशामद की गई हो उसको हम linized कह सकते हैं और इसके इलावा किसी ने खुशामद की, चापलूसी की या बहुत महत्व दिया या दे दिया तो उसके लिए भी linized का इस्तिमाल किया जा सकता है अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास की सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें